अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फ्रॉड एंड एरर। अच्छा, ऑडिट के अंदर हमने जैसी बात की थी कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव हमारा फ्रॉड और पकड़ना, एरर पकड़ना नहीं है, लेकिन हम सेकेंडरी ऑब्जेक्ट के अंदर ये चीज़ देखते हैं कि हम फ्रॉड भी देख लेते हैं कभी कभार सैंपल में अगर हमारा फ्रॉड भी आ जाता है तो हम उसको फ्रॉड को भी काउंटर कर लेते हैं, और आपका अगर सैंपल में एरर भी आ जाता है तो हम उसको रेक्टिफाई करवा देते हैं, उसको सही करवा देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो फ्रॉड की बात करते हैं। फ्रॉड दो तरीक़ों से होता है। सब-, सबसे पहले तरीका क्या है, मिसअप्रोप्रिएशन। मिसअप्रोप्रिएशन की बात करें तो ये दो चीज़ों से होती है, एक है कैश और दूसरी है गुड्स। ठीक है, या तो वो कैश में घपला करेगा, कोई भी अकाउंटेंट होगा तो वो कैश के अंदर ये भी घपला कर सकता है, पेटी कैश के अंदर से कुछ पैसे अमाउंट निकाल ले और वो अगले दिन आके उस, उसके अंदर जमा कर दे, क्योंकि हर महीने या दो एक हफ्ते बाद रिकनसाइल होता है पेटी कैश। तो इस केस के अंदर क्या होता है कि अगर आपने पैसे निकाल भी लिए और वापस ला के रख भी दिए तब भी आपको कुछ पता नहीं चलेगा, रिकनसाइल तो आपका हो जाएगा आइटम। लेकिन उसके अंदर क्या होता है कि उस फॉर the time being आपने कैश तो यूज़ किया ना कंपनी का, तो ये फ्रॉड के जुमरे में आ जाता है। ठीक है, इसी तरह से अगर कैश बैंक के अंदर कुछ ट्रांसफ़र कर दिए, जैसे डायरेक्टर्स वगैरह होते हैं, बड़े-बड़े लोग होते हैं कंपनीज़ के अंदर, वो क्या करते हैं, वो अपना अकाउंट अकाउंट ट्रांसफ़र करा लेते हैं कि आप पर्सनल अकाउंट के अंदर मेरे भेज दें। अब पर्सनल अकाउंट के अंदर पैसे भेज दिए, वो आपको कंपनी को दे देगा, लेकिन उसमें फॉर the time being वो अपने काम के लिए, पर्सनल यूज़ के लिए उसको इस्तेमाल भी कर सकता है। ठीक है, तो ये आपका कैश से रिलेटेड जो मैंने मिस अप्रोप्रिएशन बताई है वो आप इस तरह से कर सकते हैं, इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। इसी तरह से हम बात करें गुड्स की, तो अगर गुड्स के अंदर है तो फैक्ट्री के अंदर लेबर काम कर रहा होता है तो वो अपने साथ कभी कभार कोई पार्ट्स भी ले जाते हैं या कोई फिनिश गुड भी ले जा सकता है, जहाँ पे कंट्रोल्स अच्छे नहीं होते। अच्छा, जहाँ पे कंट्रोल्स अच्छे हैं वहाँ पे तो ये करना मुश्किल है, वहाँ पे वायर लॉक्स वगैरह लगाए हुए होते हैं, सिक्योरिटी कैमराज होते हैं और गेट पास वगैरह प्रॉपर बनता है, तभी जाके बंदा कोई क्लियरेंस से अपना कोई भी अंदर से माल ले जा सकता है। लेकिन कभी कभार ऐसी सिचुएशन भी बन जाती है कि इतने कंट्रोल्स इतने अच्छे नहीं होते, वो आपने कैरी किया अपनी थैले के साथ, उसने लंच बॉक्स वगैरह लाया था, उसके साथ वो अपना सामान भी ले गया जो भी उस कंपनी में था, नट बोल्ट थे या कोई ऐसी वैल्यूएबल चीज़ थी, वैल्यूएबल आइटम था जो कि बहुत स्मॉल छोटा था, वो उसमें अपने जेब में डाल के ले गया। तो वो चीज़ अगर आपकी प्रॉपर चेक नहीं हुई तो उससे मिसअप्रोप्रिएशन हो सकती है, मतलब उसने आप कंपनी का कोई माल इस्तेमाल कर लिया, कोई चीज़ इस्तेमाल कर ली, तो ये आपकी मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स के अंदर आ जाएगा। अच्छा, अगर हम दूसरे तरीके की बात करें तो वो क्या आपका आ जाता है मैनिपुलेशन। मैनिपुलेशन की बात करें तो मैनिपुलेशन मतलब रद्दोबदल। रद्दोबदल की बात करें तो ये रद्दोबदल किस तरीके से हो सकता है कि आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, जैसे इनकम स्टेटमेंट मैंने बताई थी आपको और balance sheet, financial statement which carries <clears throat> income statement और आपका बैलेंस शीट, सही है। अगर इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट के अंदर कोई अमाउंट में छेड़छाड़ कर देता है, रद्दोबदल कर देता है। अच्छा, इसकी बात करें तो इसमें ये होता है कि कभी कभार आपका प्रॉफिट शो करवाने के लिए ज़्यादा इनकम स्टेटमेंट के अंदर छेड़छाड़ की जाती है। कभी कभार ऐसा किया जाता है कि यार प्रॉफिट ज़्यादा शो करवाया जाता है। अगर आप किसी शेयर होल्डर को, कोई बड़ी पब्लिक कंपनी होती है, उसके जो ओनर्स होते हैं जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया होता है, उनको अच्छी पोजीशन दिखाने के लिए, अच्छे प्रॉफिट्स दिखाने के लिए आप फेक प्रॉफिट्स प्रोड्यूस करते हैं। डायरेक्टर्स वगैरह क्या करते हैं कि आगे की सेल्स जो होती है, जो आपकी मैचिंग कॉन्सेप्ट होता है, आपने अकाउंटिंग में पढ़ा होगा कि इस सेल, इस साल की सेल्स इसी साल रिकॉर्ड होगी, अगले साल की सेल्स अगले साल रिकॉर्ड होगी। लेकिन वो क्रेडिट टर्म्स के अंदर खेलते हुए कभी कभार डायरेक्टर्स क्या करते हैं कि वो अगली वाली सेल्स को भी इस सेल्स के अंदर दिखा देते हैं, इस साल की सेल्स के अंदर। तो अल्टीमेटली आपका प्रॉफिट बढ़ जाता है। जब आपका प्रॉफिट बढ़ जाता है तो आपके शेयर होल्डर खुश हो जाते हैं कि अच्छी कंपनी चल रही है, हमारे प्रॉफिट ज़्यादा हैं, डिविडेंड हमें ज़्यादा मिलेगा, हमारी कंपनी की जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छे तरीके से चल रही है। तो ये सारी सारी चीज़ें डायरेक्टर कर सकता है। और अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी हो सकती है कि बढ़ाता भी है, कभी कभार घटाता भी है। प्रॉफिट्स को कम इसलिए करते हैं कि टैक्स अथॉरिटी से बचने के लिए। गवर्नमेंट ज़्यादा प्रॉफिट्स के ऊपर ज़्यादा टैक्स लेती है, तो आप जैसे जानते हैं कि ज़्यादा टैक्स लेती है तो उसको छुपाने के लिए आपको फेक प्रॉफिट प्रॉफिट्स प्रोड्यूस करने पड़ते हैं, आपको प्रॉफिट्स कम दिखाने पड़ते हैं, आपको एक्सपेंसेस ज़्यादा दिखाने पड़ते हैं। तो एक्सपेंसेस को क्या कर देते हैं, ओवर वैल्यूड। ओवर वैल्यूड मतलब जितने के एक्सपेंस होते नहीं हैं उतने से ज़्यादा से एक्सपेंस दिखा देते हैं उसको। उसकी वो फेक इनवॉइस भी बना सकते हैं, जाली इनवॉइसेस जो होती हैं, जो आम तौर पे चलता है मामला। और दूसरी तरीके से भी आपकी इनवॉइसेस को फेक बनाया जा सकता है, जिसकी वजह से आपके एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं और आपका प्रॉफिट घट जाता है। तो इस वजह से आपके टैक्स की बहुत सारी सेविंग्स हो जाती है। ठीक है, इसके अंदर आपकी बात करें तो ये दो एस्पेक्ट तो मैंने आपको बता दिया कि ये मैनिपुलेशन के अंदर आता है। उसके मिस अप्रोप्रिएशन के अंदर बात की थी तो हमने दो एस्पेक्ट देखे थे, एक तो कैश का देखा था और एक गुड्स का देखा था। इसके अंदर मैंने आपको वही मिसाल दी थी कि अगर कोई लेबर वगैरह ले जाता है कोई वैल्यूएबल आइटम, छोटा सा आइटम हो, जेब में डाल के ले गया, तो वो आप उस तरीके से याद कर सकते हैं इस गुड्स के गुड्स के जो मिस अप्रोप्रिएशन है। कैश के अंदर मैंने आपको बताया कि पेटी कैश की क्लोजिंग के अंदर ये मामला हो सकते हैं, तो उसके अंदर आपका पेटी कैश जो ऑफिसर होता है वो ऐसे मैनिपुलेशन कर सकता है, डायरेक्टर मैनिपुलेशन कर सकता है, वो कैश पॉइंट ऑफ व्यू से आ गया। मैनिपुलेशन के अंदर आ जाएँ तो आपको मैंने बताया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ज़्यादातर छेड़छाड़ी करेगा, क्योंकि ये लेजर्स वगैरह के अंदर पोस्टिंग चल रही होती है, उसके बाद अकाउंट टाइटल बनता है, लेजर्स बनते हैं, फिर ट्रायल बैलेंस बन रहा है, ये सारी के सारे प्रोसेस में कहीं ना कहीं वो ये चीज़ मैनिपुलेट करके उसको जस्टिफाई कर देता है। तो ये आपका मैनिपुलेशन में आ गया। अच्छा, हमने जहाँ तक फ्रॉड की बात कर ली, अब हम बात करते हैं एरर्स की। एरर्स की बात करें तो एरर चार टाइप्स के मैंने आपके सामने लिखे हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले है ओमिशन। ओमिशन मैंने काफ़ी वर्ड इस्तेमाल किया पिछली वीडियोस के अंदर भी, आपको समझ में आ जाना चाहिए अब कि ओमिशन का मतलब है कि कोई चीज़ मैंने गायब कर दी। फ़र्ज़ करें कि अगर मैंने कोई एंट्री मिस कर दी, मेरी इतनी कॉम्पिटेंसी नहीं थी, मैं उस टाइम पे बहुत बिजी था या मेरा बिजी शेड्यूल था, मेरी रूटीन बहुत बिजी थी, मैंने क्या किया कि वो एक एंट्री थी मेरे से वो मिस हो गई, तो वो आपका ओमिशन के अंदर आ जाएगा।
अच्छा, इसी के साथ साथ इसका हम नाम है कमीशन, ओमिशन, कमीशन। कमीशन किस वजह से आता है? कमीशन इस वजह से आता है कि कभी कभार रॉन्गली आप पोस्ट कर देते हो कोई एंट्री को। फ़र्ज़ करें इसकी मिसाल ऐसी है कि 500 की जगह रुपीज़ 500 की पोस्टिंग करनी थी आपको एक्सपेंसेस की, सही है, आपने क्या किया, आपने कर दिया पाँच हज़ार रुपये, एक ज़ीरो ही तो लगाना है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। आपने बेध्यानी में एक ज़ीरो लगा दिया, वो आपका एक्सपेंस 500 से पाँच हज़ार रुपये चला, चला गया और आपकी पूरी की पूरी जो है वो बैलेंस शीट आउट हो गई, आप परेशान घूम रहे हैं, आपकी इनकम स्टेटमेंट आउट हो गई, आप परेशान घूम रहे हैं कि मैं, मैंने किया क्या ये। तो ये छोटी सी छोटी एंट्री भी बहुत सोच समझ के देखनी पड़ती है, क्योंकि ये इन फ्यूचर जब आप क्लोजिंग कर रहे होते हैं तब आपको बहुत परेशान करती है। तो ये कमीशन का मसला आ गया आपका, कमीशन एरर आ गया। अच्छा, इसके बाद अगर हम कंपनसेटिंग की बात करें तो आप कंपनसेटिंग ये हो सकता है कि इसके अंदर मिस्टर एक्स थे, उनके अकाउंट में मैंने डेबिट करना था रिसीवेबल, मैंने सेल की, उनको अकाउंट को मैंने डेबिट करना था। मैंने क्या किया, मैंने मिस्टर एक्स की जगह मिस्टर वाई के अकाउंट को डेबिट कर दिया। अब मैंने ये जो दो अकाउंट अलग अलग डेबिट किए हैं, अब मैं इसको जो एंट्री होगी मैं उसको रिवर्स करूँगा। अब मैं जब एंट्री रिवर्स करूँगा तो ये कंपनसेटिंग एरर कहलाएगा कि आप एक पार्टी को दूसरे पार्टी से कंपनसेट कर रहे हो। तो जब आप कंपनसेट कर रहे हो, उसका एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हो, तो उसके लिए आप क्या करते हो कि आप एक पार्टी से निकल के दूसरे पार्टी के अंदर वो एडजस्टमेंट कराते हो, तब जाके वो आपकी एरर जो है वो रेक्टिफाई होता है, वो सही होता है। तो आपका ये कंपनसेटिंग के अंदर आ गया। अच्छा, अगर हम बात करें तो प्रिंसिपल की, प्रिंसिपल की बात करें तो प्रिंसिपल ये होता है कि मैंने आपको जैसे बताया था कि अकाउंटिंग के कोई स्टैंडर्ड्स हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं, एक प्रोसीजर, एक अकाउंटिंग एक प्रोसीजर के थ्रू चल रही होती है, उसमें आई ए एस होते हैं, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं, जो हर कंपनी के अंदर अलग अलग फॉलो हो रहे होते हैं। उसके बहुत सारे स्टैंडर्ड्स होते हैं, वो आपसे कोई रेलेवेंट नहीं होता। उसकी मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ आपको कि एक चीज़ें बता रहा हूँ कि I S to होता है, जैसे इन्वेंट्री आपने पढ़ा भी होगा, आपको डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है स्टैंडर्ड, सिर्फ मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि उसके अंदर ये होता है कि फीफो और लीफो फॉलो होता है और एफ को फॉलो होता है, ये तीन पॉलिसीज़ जो हैं वो फॉलो होती हैं। अब उसमें से कभी कभार ये होता है कि आप एक कंपनी फीफो फॉलो कर रही है, अगले साल बोलती है कि मैं फीफो नहीं करूँगी, मैं एफ को फॉलो करूँगी। भाई क्यों करूँगी? ऐसी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है उनके पास कि एक प्रिंसिपल कंसिस्टेंसी चल रहा है, कंसिस्टेंसी तरीके से वो चीज़ चल रही हो। अगर वो कंसिस्टेंसी पॉलिसी में नहीं रखेंगे तो ये मैनिपुलेशन, ये एरर तो हो सकता है, लेकिन फ्यूचर जाके ये फ्रॉड में भी तब्दील हो सकता है कि उसके, इसकी वजह से आपके प्रॉफिट्स में मैनिपुलेशन हो सकती है। तो इसलिए आपको बहुत ध्यान से इसके प्रिंसिपल्स ही देखने पड़ते हैं, जो मैंने आपको बताए हैं। आई ए एस जो होते हैं डिफरेंट होते हैं, वो इंटरनेशनल।
Auditing standards, accounting standard sorry. तो इसके तहत आपको प्रिंसिपल जो है वो कंसिस्टेंसी भी रखने हैं और ऐसी कोई जगह पे देखना भी है कि आप जो है वो सही तरह से प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अगर प्रिंसिपल सही तरह से फॉलो नहीं करेंगे तो ये भी एरर के अंदर आ जाता है। कुछ लोग कॉम्पिटेंट नहीं होते जो बीकॉम के लेवल के होते हैं या प्रोफेशनल स्टडीज़ नहीं कर पाते या बीकॉम भी नहीं कर पाते, वो ऐसी इंटर होने के बाद एक जॉब पे लग जाते हैं और वो अकाउंटिंग संभाल रहे होते हैं, बस उनको एक्सपीरियंस के तौर पे उनको रखा जाता है, तो उनको इतनी अकाउंटिंग की बैकग्राउंड नॉलेज नहीं होती। हो सकता है कि वो जो है वो आगे जाके जो है मसला करें और इस तरह के एरर्स करें, तो इसलिए उनको पता भी नहीं होता कि शायद इन्वेंट्री के अंदर ये वाला आईएस लगता भी है नहीं लगता, उनको कोई इस चीज़ की नॉलेज ही नहीं है। जब नॉलेज ही नहीं होगी तो वो किस तरह से अप्लाई करेंगे, तो इस चीज़ को भी बहुत मद्देनज़र रखना पड़ता है। तो I hope मैंने आपको फ्रॉड और एरर काफ़ी डिटेल में समझा दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर कभी कभार सवाल भी बनते हैं, तो इसको मैंने याद करने के लिए वही आपको मैंने बताया कि यहाँ पर भी एक्रोनियम इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे ओ सी सी पी हो गया, सी पे दो दो बातें, सी में दो बातें किस तरह से, कंपनसेशन है, कंपनसेटिंग है, कमीशन और कंपनसेटिंग सॉरी, ठीक है। पी से आपका प्रिंसिपल आ गया, ओ से आपका ओमिशन आ गया। इस तरह से आप शॉर्ट फॉर्म्स लेके चलेंगे हर जगह के एरर्स के अंदर भी कर सकते हैं आप, और जहाँ पे बहुत सारे हेडिंग्स आ रही हैं वहाँ पर इस तरह के अगर आप एक्रोनियम्स लेके चलेंगे तो आपको ये याद रखने में बहुत आसानी होगी। जब आप याद रखने में ये आसानी रखेंगे तो इन फ्यूचर आपको इस टर्म्स के बारे में तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हुआ होगा, बस आपको ये क्लिक करना है कि ये टर्म्स के नाम क्या थे और उसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं आराम से अपनी बीकॉम की शीट पे या कोई भी आंसर शीट के अंदर जो भी आप एग्जाम दे रहे हैं रिस्पेक्टिव, तो उसके अंदर ये बहुत काम आता है और ये चीज़ आप प्रोफेशनल स्टडीज़ के अंदर भी बहुत काम आती है। तो हम इसी तरह से एक्रोनियम वगैरह इस्तेमाल करते हैं। और फ्रॉड के अंदर भी दो चीज़ें मैम ने पढ़ ली हैं और I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। चीज़ें आप बुक से, पेटी वाला की बुक में से आपको रेफ़र करता हूँ कि आप उसमें से पढ़ें, बहुत अच्छी बुक है और इसमें से चीज़ें बहुत डिटेल में लिखी हुई हैं, आपको चीज़ें याद करने में भी आसानी होंगी। आप अपना गो थ्रू करते रहें और उसमें से ऐसी पॉइंट्स बना के जब आप पॉइंट्स निकालेंगे उसके साथ आप एक्रोनियम्स बनाएंगे तो आपको पूरा का पूरा कोर्स कवर करने के लिए बहुत आसानी हो जाएगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे नए कॉन्सेप्ट के साथ मिलेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।